Hello friends.
Hello scholars, कैसे हैं आप सब? Class 7 science chapter 10 respiration in organisms, इस चैप्टर की रीडिंग कर रहे थे हम लोग। पिछले 4 वीडियोस में हमने इसके 4 टॉपिक कंप्लीट किए थे। आज के वीडियो में हम इसका काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है 10.5 breathing in other animals. हमने ह्यूमंस के अंदर कैसे ब्रीदिंग होती है इसके बारे में समझ लिया था, कुछ अदर animals के बारे में भी जानते हैं। क्या है? Animals such as elephants, lions, cows, goats, frogs, lizards, snakes, birds have lung in their chest cavity like the human beings. जिस तरीके से हमारे लंग्स होते हैं चेस्ट कैविटी के अंदर, इसी तरीके से बहुत सारे animals के अंदर एलिफेंट, लायन, काउज, गोट, इनके अंदर भी चेस्ट कैविटी में लंग्स होते हैं और ये भी हमारी तरीके से ही ब्रीथ करते हैं। How do other organisms breathe? और ऑर्गेनिजम्स कैसे ब्रीथ करते हैं? Do they also have lungs like those of human beings? Let us find out. क्या सारे जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं सबके पास लंग्स ही होते हैं? चलिए देखते हैं। सपोज एक एग्जांपल हमने क्या लिया हुआ है, दैट इज कॉकरोच। कॉकरोच क्या है? कॉकरोच इज अ insects. इसके बारे में जानते हैं। A cockroach has small openings on the sides of its body. Other insects also have similar openings. Cockroach और जो अदर insects हैं इनके अंदर ब्रीदिंग सिस्टम क्या है, कुछ डिफरेंट है ह्यूमन से। कैसे डिफरेंट है? इनकी बॉडी के साइड्स में कुछ ओपनिंग्स होती हैं। ओके, ये ओपनिंग्स क्या कहलाती हैं? These openings are called spiracles. Spiracles क्या हैं? इनके बॉडी के पास में, बॉडी पे कुछ छोटी-छोटी सी ओपनिंग्स हैं। ओके, जैसे यहाँ पर ये ओपनिंग दिखाई गई है, ब्लैक कलर का डॉट जो है बहुत ही स्मॉल ओपनिंग्स। इस तरीके से समझिए, जब हम लोग प्लांट्स के बारे में पढ़ रहे थे तो लीव्स के में स्टोमेटा आपने पढ़ा था, दैट आर टाइनी ओपनिंग्स। इसी तरीके से इसकी बॉडी पर छोटी-छोटी सी ओपनिंग्स हैं, इनको हम क्या बोलते हैं? That is called spiracles. Okay, insects have a network of air tubes called trachea for gas exchanges. अब क्या है, आप समझ लीजिए इस तरीके से कि cockroaches की बॉडी है, सपोज नीचे तो फिगर बना हुआ है जो भी, यहाँ पर क्या समझ लीजिए ये सपोज कॉकरोच की बॉडी है, इसमें छोटे-छोटे से होल्स हैं। ओके, इन होल्स को हम क्या बोलते हैं? दैट इज कॉल्ड spiracles. अब इन होल से पाइप कनेक्ट हैं जो इसकी थ्रू आउट बॉडी में कवर करते हैं ब्लड टिश्यूज को। इन पाइप्स को हम वो क्या बोलते हैं? दैट इज कॉल्ड ट्रैकिया। अब क्या होता है? Oxygen air, oxygen rich air rushes through spiracles into the tracheal tubes, diffuse into the body tissue and reaches every cell of the body. क्या हो रहा है? स्पाइरेकल्स मीन्स जो ओपनिंग्स हैं, छोटी-छोटी सी स्मॉल होल्स हैं, ओपनिंग्स हैं, उसके थ्रू एयर अंदर आती है, ट्रैकियल ट्यूब्स, जो जो ट्रैकिया हम जिसकी बात कर रहे हैं, पाइप्स की, ट्यूब्स की, उन ट्यूब्स के थ्रू बॉडी के अंदर तक पहुंचती है, बॉडी के टिश्यूज़ में पहुंचती है। वहाँ क्या हो रहा है, वो ऑक्सीजन जो है डिफ्यूज़ हो रही है और क्या हो रहा है, वो कार्बन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट हो रही है। फिर क्या हो रहा है, और मतलब क्या हो रहा है कि फूड जो है प्रोसेस में आ रहा है, फूड कन्वर्ट हो रहा है एनर्जी में, उसके बाद जो है कार्बन डाइऑक्साइड बन रही है। वो कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ जा रही है? Similarly carbon dioxide from the cells goes into the tracheal tubes and moves out through the spiracles. उन्हीं ट्रैकियल ट्यूब्स के थ्रू स्पाइरेकल्स तक पहुंच रही है, स्पाइरेकल्स के थ्रू बाहर निकल जा रही है। जैसे हमारे नॉस्ट्रिल्स के थ्रू हम एयर लेते थे, तो यहाँ नॉस्ट्रिल्स की जगह किसने ले ली? स्पाइरेकल्स ने। उसके बाद में ये डिफरेंट डिफरेंट पूरे बॉडी में पहुंच गया। हम तो नॉस्ट्रिल्स के थ्रू एयर लेने के बाद में केवल लंग्स तक पहुंचाते थे एयर को, और फिर उसके बाद में ऑक्सीजन लेकर के पूरे बॉडी में कौन लेके जाता था? ब्लड लेके जाता था। यहाँ क्या लेके जा रहा है? पूरी एयर ट्रैकियल ट्यूब्स जो हैं वो लेकर के जा रही हैं एयर को पूरी बॉडी में। Okay, these air tubes are trachea are found only in insects and not in any other group of animals. ये जो ट्रैकिया है या स्पाइरेकल्स हैं, इस तरीके का जो सिस्टम है ब्रीदिंग का या Respiratory system है, वो केवल insects के अंदर पाया जाता है। तो जितने भी insects हैं, मॉस्किटोज हो गया, बीज हो गई, फ्लाइज हो गई और आपके कॉकरोच हो गए, इनके अंदर इसी तरीके का Respiratory system पाया जाता है। ओके, यहाँ नीचे देखिए कॉकरोच का एक फिगर भी दिया हुआ है और इनका ट्रैकियल सिस्टम दिखाया गया है। इसके अलावा अर्थवॉर्म, अर्थवॉर्म के बारे में जानते हैं क्या है। Recall from chapter 9 of class 6 that earthworms breathe through their skin. Class 6 में भी हमने चैप्टर 9 में अर्थवॉर्म के बारे में थोड़ा सा पढ़ा था। क्या जाना था कि अर्थवॉर्म अपनी स्किन के थ्रू ब्रीथ करते हैं। स्किन के थ्रू और कौन ब्रीथ करता है, याद कीजिए जब हम फ्रॉग की बात कर रहे थे, फ्रॉग में लंग्स भी होते हैं और वो स्किन के थ्रू भी ब्रीथ करता है। The skin of an earthworm feels moist and slimy on touching. Gases can easily pass through them. Though frogs have a pair of lungs like human beings, they can also breathe through their skin which is moist and slippery. Frog का मैंने आपको बता ही दिया, जो नीचे दिया हुआ है क्या होता है। Earthworms की स्किन आपने देखा होगा मॉइस्ट, हमेशा एक गीली गीली सी लगती है देखने में, ओके, और स्लाइमी होती है। क्या होता है कि उसके थ्रू, स्किन के थ्रू गैसेस जो है इजीली पास हो जाती हैं और उनकी जस्ट स्किन के नीचे ही ब्लड वेसल्स रहती हैं और वहीं से वो ऑक्सीजन को ट्रैप कर लेती हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज भी कर देती हैं। तो अर्थवॉर्म क्या करते हैं, अपनी स्किन के थ्रू Breathing करते हैं। ओके, तो ये हमने कुछ कॉकरोच और इसके बारे में भी जान लिया, अर्थवर्म के बारे में कि इनकी ब्रीदिंग कैसे होती है। क्या है बूझो का question? Boojho wants to know if cockroaches, snail, fish, earthworm, ant and mosquitoes also have lungs. तो ये आपने पढ़ लिया कि cockroaches के अंदर में लंग्स नहीं होते हैं, earthworms के अंदर भी लंग्स नहीं होते हैं। अब आ जाते हैं फिश। फिश वगैरह के बारे में, इनके अंदर क्या होता है। फिश के लिए हमको इसका नेक्स्ट टॉपिक है ब्रीदिंग अंडर वाटर, इस टॉपिक को कंप्लीट करना पड़ेगा। ओके, इस टॉपिक को हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Till then bye.
Bye friends.